मर जाना पसंद है लेकिन उधर जाना पसंद नहीं है, ये बात नीतीश कुमार कह रहे थे और तब कह रहे थे जब मीडिया ने सवाल पूछा और पीछे तेजस्वी यादव थे और यही नीतीश कुमार साफ तौर पे कहा मर जाना पसंद करेंगे लेकिन भाजपा में जाना पसंद नहीं करेंगे, लेकिन अब भाजपा में चले गए हैं। लेकिन उससे पहले जो बातें तेजस्वी यादव ने कह दिया वो जरा ध्यान में रखने की बात है, क्योंकि जो तेजस्वी यादव ने कहा कि खेला अभी बाकी है, मतलब तेजस्वी यादव ने साफ तौर पे यह ऐलान कर दिया कि 24 में ही खेला कर देंगे, जिस खेला को लेकर तमाम राजनीतिक पार्टियां जो है सोचने पे मजबूर है कि आखिरकार तेजस्वी किस आधार पे खेला करने की बात कर रहे हैं। आइए आपको खेला का पूरा मतलब समझा देते हैं कि आखिरकार नीतीश कुमार भाजपा के साथ जाकर बिहार में जिस तरीके से सरकार बना लिए, तो अब तेजस्वी यादव तो शुभकामना नीतीश को भी दिए और भाजपा को भी दिए, लेकिन तेजस्वी यादव ने कहा कि खेला अभी बाकी है, यानी कि अब खेला शुरू होगा। तेजस्वी प्रसाद यादव ने जब खेला बाकी हो शब्द का प्रयोग किया तो किस प्रकार के तेजस्वी यादव खेला कर सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से नीतीश कुमार तेजस्वी के संग रहकर लगातार कहे कि हमारी सरकार ठीक-ठाक चल रही है, अचानक कौन सी नौबत आ गई नीतीश कुमार को जो अचानक तेजस्वी और लालू के साथ छोड़कर वो भाजपा के साथ मिलकर और अब नई सरकार की गठन कर लिए। ये तमाम चीजों को लेकर लगातार आप लोग सोच रहे हैं कि आखिरकार क्या होने वाला है। तेजस्वी ने कहा खेला होगा, लेकिन तेजस्वी इस बार एक भी अपशब्द नीतीश कुमार पे नहीं बोले और ना ही भाजपा पे बोले। उन्होंने सीधा कहा कि मेरी शुभकामना उनके साथ है, यानी कि संयम से इस बार तेजस्वी यादव ने काम लिया है। और नीतीश कुमार जो नीतीश कुमार है, उस नीतीश कुमार को कमजोर करने के लिए राजद अब आज से लग चुकी है। खेला का मतलब यही से शुरू होता है, यानी कि एक ऐसा दौर आएगा 2024 में जब नीतीश कुमार की पार्टी नामो निशान बिहार में मिट जाएगी और ये काम जो है तेजस्वी यादव की पार्टी राजद करना अब शुरू कर दी है। इसी का मतलब है खेला अब शुरू हुआ है, यानी कि जो तेजस्वी प्रसाद यादव ने अपने मिजाज से जो बोले कि खेला अभी बाकी है, इसमें साफ तौर पे दिखता है कि अब जो है तोड़ ममोर की जो बातें हैं, राजनीति है, वो तेजस्वी यादव शुरू कर देंगे। यानी कि अब जेडीयू को कोई कसर नहीं छोड़ेंगे कि वो बड़ी पार्टी बनकर उभरे, यानी कि जेडीयू को सिमटाने की पूरी योजना अब आरजेडी बना ली है। यानी कि एक दिन पहले 27 तारीख को जो राजद के भवन और राजद के तेजस्वी यादव के आवास पर जो मीटिंग हो रही थी, उस मीटिंग में यही शायद निर्णय लिया होगा कि अब राजद को कैसे, आ, अब जेडीयू को कैसे कमजोर किया जाए, जिसको लेकर तेजस्वी प्रसाद यादव इस प्रकार की बातें पहले बोल दिए। यानी कि नीतीश के नाम मिटाने के लिए अब राजद कुछ ऐसा गेम प्लान सेट करेगी जिसे पूरे जो विधायक है जेडीयू के सारे विधायक टूट जाएंगे। यानी कि असली जो खेला है, जो तेजस्वी प्रसाद यादव जो करेंगे असली खेला, ये तेजस्वी का जो मीटिंग था उस मीटिंग में गेम प्लान सेट कर दिया गया कि अब जेडीयू के सारे विधायक को कैसे तोड़े, जेडीयू को कैसे कमजोर करे, क्योंकि नीतीश कुमार जिधर फायदा देखते हैं उधर वो पलट जाते हैं। ये लोग कहते हैं, कुछ राजनीतिक सियासतें पार्टी जो है वो कहती है कि जिधर नीतीश को फायदा लगता है उधर चले जाते हैं, लेकिन नीतीश जब छोड़ के जिस गठबंधन को जाते हैं, जिस पार्टी को जाते हैं, साफ तौर पे कहता है वो तो काम ही नहीं कर रहा था। इससे पूर्व में अगर देखेंगे जब भाजपा के साथ 2022 में नीतीश कुमार छोड़कर और राजद के संपर्क में आए और सरकार बनी, तो उसमें भी कहे थे कि काम नहीं कर रहा था कुछ लोग, बस इसी तरह कमजोर करने में लगा था। लेकिन अब तेजस्वी के साथ जो छोड़े हैं तो भी यही बात कि कुछ काम ढंग से नहीं हो रहा था। लेकिन नाराजगी किस बात की है, पांच पांच फैक्ट है, पांच पांच बातें हैं, वो सारे चीजें आपको अगले वीडियो में बताएंगे। लेकिन अब जो समझने की बात है कि तेजस्वी ने जिस खेला के बात किया, इस खेला को यूं समझ लीजिए कि अब जेडीयू का नामो निशान बिहार से मिटाने की पूरी कोशिश अब राजनीतिक तौर पे कहीं ना कहीं राजनीतिक षड्यंत्र से अब तेजस्वी की पार्टी राजद जो है वो करेगी और जेडीयू को खत्म कर देगी, यानी कि उनके सारे विधायक को तोड़ मरोड़ के लिए अब से जो है एक एंटीबायोटिक का सुई जो है वो रेडी है। अब जितने भी राजद के विधायक है, राजद के बड़े नेता है, अब जेडीयू के विधायकों को संपर्क में लेंगे और फिर कुछ ऐसा बड़ा खेला करेंगे जिसे तेजस्वी ने जो कहा कि खेला अभी बाकी है, उस खेला जो है आप लोगों को 2024 में ही देखने को मिल जाएगा। हालांकि नीतीश कुमार जिस बातों को लेकर नाराज थे वो बात क्लियर है, सेटिस्फाइड है कि भाई साहब तेजस्वी यादव और लालू यादव ने कभी फ्रॉड पे नीतीश कुमार को नहीं रखा जब विपक्षी दल की बैठक हुई तब, क्योंकि नीतीश चाहते थे कि हम ये इंडिया अलायंस का ये संयोजक बने और संयोजक बन के आगे हम नेतृत्व करें पूरे भारत का, लेकिन ऐसा लालू यादव और उनके बेटे तेजस्वी यादव और फिर राजद का कोई भी लोग ऐसा नहीं करने दिया। इसलिए नीतीश को लग गया कि भाई अब फ्यूचर जो है वो हमारा इस गठबंधन में नहीं है, इसलिए उन्होंने साफ तौर पे वहां से हटकर यह बड़ा निर्णय लिया। जिस नीतीश कुमार को आप देख रहे हैं, ये नीतीश कुमार नौवीं बार बिहार के सीएम के रूप में अब शपथ ग्रहण किए, शपथ लिए और इन्होंने साफ तौर पे कहा कि अब जो है कि सरकार सही ढंग से चलेगी। लेकिन तेजस्वी यादव ने जो प्रहार किया, खेला बाकी है, खेला तो अब शुरू हुआ है, ये पंचलाइन साफ तौर पे दर्शाता है कि आने वाला समय में बिहार में जेडीयू जैसे चीज और जेडीयू जैसे नाम नहीं रहेगा, राजनीतिक षड्यंत्र से इसको समाप्त कर दिया जाएगा। बाकी जो है आप लोग क्या सोच रहे हैं, प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मेरा नाम कैफी है, Bihar Wale Kaifi पे मुझे देख रहे थे।